नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, हर किसी के मन में एक सवाल है कि आखिर बिजली के दाम अचानक से बढ़ते कैसे जा रहे हैं। सवाल सबके मन में है, लेकिन जवाब शायद किसी के पास नहीं है। दोस्तों, बिजली महंगी होने का सबसे बड़ा कारण है कि कोयले की मिलावटी होना। जी हाँ, जिसमें कोल वाशरी हो या फिर कोयले की जो रेलवे साइडिंग होती है जहाँ रैक लगती है वो है, सबके अपने अपने एक अलग अलग रोल है और हर रोल में अलग अलग तरीके से कोयले की मिलावट की जाती है। दोस्तों, इस मामले में फिलहाल डब्ल्यूसीएल के चंद्रपुर, बन्नी और बल्लारपुर जैसे क्षेत्र का नाम सबसे आगे आ रहा है। ज़्यादातर जो रेलवे साइडिंग होती है, जहाँ पे मालगाड़ी में कोयले को भर के अलग-अलग क्षेत्रों में, स्थान में, राज्यों में वहाँ से भेजी जाती हैं, ऐसी कुछ जगहों पे ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है कि जहाँ भी रेलवे की साइडिंग होती है उसी के आसपास जो अच्छे कोयले आती हैं, जो माइंस से जो कोयले आती है, खदान से कोयले आती है, वहाँ पे कोयले को चेंज किया जाता है। जो अच्छे कोयले होते हैं उसको अलग कर दिया जाता है। अच्छे कोयले की जगह पे डोलोचार का उपयोग किया जाता है, यानी कि जो अच्छे कोयले तो उसको निकाल दिया जाता है, उसकी जगह पे डोलोचार को रख दिया जाता है। अब आपके मन में एक सवाल आया होगा कि आखिर ये डोलोचार क्या है। तो आपको बता दूं कि आपके आसपास या कई जगहों पे हमेशा आपने देखा होगा एक छोटी मोटी कोई स्टील की कंपनी होगी, प्लांट होती है, जहाँ पे जंग लगे और सड़े लोहे को गला करके नए सरिया और एंगल बनाए जाते हैं। जो स्टील प्लांट होते हैं उसमें इलेक्ट्रिक भट्टी का उपयोग किया जाता है। इस प्रक्रिया में राख और लौह अयस्क के रूप में आयरन निकलते हैं, जिसे डोलोचार कहते हैं। डोलोचार गहरा, काला और चमकीला होता है, जिसे देखने में आप पहचान नहीं पाएंगे कि ये कोयला है या फिर डोलोचार है, यानी कि देखने में हूबहू कोयले जैसा होता है डोलोचार। इस डोलोचार को ट्रांसपोर्टर अपने पास रखते हैं, स्टॉक में रखते हैं, ताकि ये मिलावट कर सकें। अब आपको बता दूं कि डोलोचार और कोयले के बीच की जो सबसे बड़ी विभिन्न विभिन्नताएं हैं, डिफरेंस है, वो आपको हम बता देते हैं कि कोयले की जो ज्वलनशील क्षमता होती है वो 4000 से 6000 कैलोरी होती है और डोलोचार की जो ज्वलनशील क्षमता होती है वो मात्र 1200 से 1600 कैलोरी होती है। अब इतने बड़े पैमाने पे अगर ज्वलनशील क्षमता में अगर दोनों में फ़र्क है, ऐसे में मिलावटी कोयले के जलने पे बिजली बनने में अनेक तरीके से गड़बड़ियां होती हैं और जिसको लेकर के बिजली के दाम बढ़ जाते हैं। सूत्र बताते हैं कि यह काम इतनी आसानी से नहीं हो जाता। इस काम में ट्रांसपोर्टर के साथ साथ डब्ल्यूसीएल के कई बड़े अधिकारी और बिजली बनाने वाली कंपनियों के अधिकारियों का भी समावेश है, क्योंकि उनके बिना समावेश के इतनी बड़ी गड़बड़ियां नहीं की जा सकती हैं। खैर, अभी तो हमने सिर्फ एक ही उदाहरण दिया है। इस क्षेत्र में जो कोल वॉशरी है उसमें किस तरीके से क्या गड़बड़ियां होती हैं वो भी हम आपको जल्द लेकर आएंगे। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।